जा और जाकर अपने पराक्रम से उस वानर पर वजय का परंतू स्मराण रहे वो हमें जीवत चाहिए उसकी मृत्यू के वल हमारे हातों होगे आप कर दो कि अपने जा रहे वो हमें जाओने हमें जाता रहे विए जाता रहे वो हमें जाता है आपकी आग्या श्रोधारी है पिता श्री और उसे पूर्ण करना मेरा परमधर्म जिसने मेरे प्रिय भ्राता का वद किया है अब उसका अंत अनिवारी है मैं मेगनाद लंकेश पुत्र ये शपत लेता हो अपने अनुच की चिता की अगनी शान्त होने से पूर उस वानर को बकड़ कर लंका की राजसवा में प्रस्तुत करूँगा उसे यतोचित दंडित करूँगा यदि मैं उसे यतोचित दंडित नहीं कर पाया तो अपने आपको इसी स्थान इसी अगनी में भेट कर दूँगा सुम को बस्म कर लूँगा आतमदाह कर लूँगा he उस प्रचंड महाबली यूद्धा जिसके रण कौशल के समक्ष समस्त देवता यहां तक कि मैं देवराज इंद्र भी नहीं दिख सका हनुमन कैसे यूद्ध करेगा उसके सामने मेघनाज के हाथो पराजित होना कदाशित मेरे संपूर्ण जिवन की सबसे अपमान जनग घटना इसे में भुलाना चाकर भी भुला नहीं बाता सभी देवताओं को बंदी बना चुका हूँ मैं तरलोक कापटे हैं मेरे नाज से मेघनाज हूँ मैं मुझ से युद्ध का परिणाम केवल तुमारी पराजा है देवराजेंद्र कहो देवराजेंद्र मुझ से युद्ध करोगे या सुइच्छा से अपने शास्त्र मेरे सवक्ष डालोगे तुम जो कोई भी हो मेरे वच्छर प्रहार से नहीं बच सकते देवराजेंद्र तुमारा वज्र भी तुम्हें बचा नहीं सका कहो अपनी पराजर सुइकार करते हो या नहीं मेखनाज अत्यंत शक्ति शाली और भयंकर है परंतु उसकी सबसे बड़ी शक्ति है उसकी माया संपुर स्ष्टि में इससे अधिक मायावी शक्ति शाली योधा कोई नहीं सामने आकर युद नहीं करता है परंतु छिपकर वार करता है और जिसको कोई देख ही नहीं सकता उसको पराजित करना कैसे संभव इसकी पुर्व की मेखनाद उनको लेने उनके निकट पहुंचे सनुमान को लंका छोड़कर चले जाना चाहिए चले जाओ चले जाओ यहां से अपने प्राण प्रिये हैं तो अभी लंब इस लंका नगरी को छोड़कर चले जाओ अपनी मृत्यूं के मुख में स्वयम प्रवेश करने क्यों चले आई यहां यह स्वर कैसा चले जाओ कि अधिन दिन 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 यहां तो कोई नहीं दिखाई दे रहा है फिर यह किसका स्वर है कौन हो तुम सामने आओ बहुत बड़ी भूल की है तुमने वानार भूल मैंने नहीं तुमने की है मुझे चलने की अब अपने प्राडों की रक्षा नहीं कर पाओगे तुम मुर्क वानर यहां यदि साहस है तो अंधकार को छोड़कर मेरे समक्ष प्रकाश में आओ प्रकाश प्रकाश ये इस बार रावर्ण ने किस मायावी राक्षस को भेजा है जो सामने ही नहीं आता और जिसने अपने प्रभाव से चारों और अंधकार उत्पन्न कर दिया है कौन हो तुम मायावी सामने आकर अपना परिचे क्यों नहीं देते ये है मेरा परिचे काल के इस घनन्दकार को पहचान लो वानार क्या हुआ भानार अब तुम्हारी शक्ती कहां गई जिसके बल पर तुम ने यहां उत्पात मचा रखा था कहां गया? कैसे योध्धा हो तुम ना प्रत्यक्षे होते हो और ना ही अपना परिचा देने का साहस रखते हो धूर्धवानार देवता भी जिससे भैभीत रहते हैं उतनी अपार शक्ती का स्वामी हूँ मैं मेरे नाद से तरलोग भी काप उठते हैं गूर्धवानार मेरी शक्ती ही मेरा परिचा है अच्छा इतने ही शक्तिशाली योध्धा हो तो फिर प्रत्वी में धसे इस वानर के समक्षाने में अपना नाम बताने में उसे अपना वास्तविक परिचा देने में इतना भैभीत क्यों हो प्रतीत होता है मेरे प्रत्यक्ष रूप को देखे बिना तुम्हारी जिग्या सा शांत नहीं होगी वानार कदाचित नहीं होगी क्या हुआ वानार अपने समाक्ष अपने काल रूपी लंकेश रावन के जेश्ट पोत्र मेगनाद को देख कर तुम्हारी शिराओं के बीच बहता हुआ रक्त कहीं गतिहीन तो नहीं हो गया बल्वान का अभिमान शक्ती का दम और उसका अनुचित प्रयोग किसी भी योध्धा के विनाश का कारण बनता है मेगनाद तुम्हारे अनुज अक्ष ने भी मुझसे ऐसे ही वचन कहे थे जिसका परिणाम वो भुगत चुका है तुम्हारे मेरे बारे में ग्यात नहीं परन्तु समय आ गया है कि मैं तुम्हारी क्रीडा को समाप्त करके तुम्हारे उदंड व्योहार को ठीक करने के लिए एक उप्युक्त सीख दूँ तुम्हारे में जाओ व्योफ जाओ व्योफ परन्तु समय कर दो झैजया तुम्हार व्यों आ.प स्व. आ.पस्व. आ.पस्व. प्रसुबएए यूप से करते हैं झाल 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 तू ने मेरे प्रीय भ्राता परागर्मी अक्ष का वद किया है दंड दूगा इसका मैं इस राम दूत को दंड दोगे तुम इस भ्राम में मत रहना मेगनार अभी भी समय है कह दो अपने पिता से कि अपनी भूल को सुधार ले अन्यथा दंड भुक्तों के तुम तुम्हारे पिता रावन और संपूर्ण राक्ष स्कुल बस दुष्टवानर बस अब तुम्हारी और धृष्टता सहन नहीं करूँ मैं अब तुम्हारी जिबान ही मेरे शस्त्र चलेंगे हे प्रभू रख्षा करो अनुमान की लो वानर, अब तुम महायोद्धा मेगनाद का रहार सा हो, जै श्री रां। खानर, घर सो एका, थो ही और क्या खुम hmmm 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 अद्रिश्य होकर वार कर रहा है तुछ वानर कहां तक भागोगे जहां जाओगे मैं अपने खड़क लेकर पल भर में वहां पहुच जाओगा बल और छल दोनों को प्रेयोग कर रहा है यह मेगनाथ कहां गया यह पुना हमेरे समीप पहुच गया यह देखना उस उद्धेंडवानर का कैसे संगार होगा इस बार उसका युद्ध किसी साधारन युद्धा से नहीं महा शक्तिशाली अतीम आयावी महा युद्धा युवराज मेगनाथ से है जो उसका वर्द करेंगे रावड पुत्र युवराज मेगनाथ की अपार शक्ति का तो मनुमान भी नहीं लगा सकती मैं उस बार के शरीर को छट भी छट कर भायानक वृत्य देंगे उसे अब इस खंप के नीचे दपकर तुम महत हो जाओगे वानर है इसने इस खंप को ताम कर रोग लिया आज प्रथम भार मुझे अपने स्वपनी की सत्यता पर संदे हो रहा है ऐसा आभास हो रहा है जैसे युवराज मेगनाथ की राक्षसी शक्ति उस राम दूत पर हावी हो रही है आपका स्वपनी सत्य ना हो यह संभव है प्रभू श्री राम और उनके भेजिवे दूत की शक्ति को कोई पराजित नहीं कर सकता मुझे पोर्ण विश्वास है कि हनुमान युवराज मेगनाथ की शक्ति का बहुत सहचता से साम्रा कर रहे होंगे जोए श्री राम दिए शक्ति कोड़े ऑपनाथ श्री शक्ति का बहुत सहचता से साम्रा जिए अपनाथ मेगनाथ युवरास है इस घंब से मैं नहीं, तुम आहत होगे मेगनाद? तुम्हारा कतल सन्वता उचित है देवी अन्ना, अपने सिद्ध वाडों से किसी भिशद्धू को हताहत करने में सक्षम, मायावी अस्त्रों की देवराज इंद्र के नेत्रत्तों में समस्त देवताओं को पराजित करने वाले महाप्रतापी योध्धा है युवराज मेगनाद? जैसे उनके लिए थेड़ा स्थाल है, जहां वो असंभव को भी संभव कर सकते हैं, उनके भयानक खटगों की जूड़ी से आज तक कोई योध्धा पार नहीं पासका है ये रावण पुत्र मेगनाद वास्तों में असाधारण योध्धा है, इसे परास्त करना बहुत कठिन है तुम्हारे खड़क तो मेरे साधारण आकार को भी खशती नहीं पहुँचा सके थे उनके प्रहार मात्रशिलाएं, खंप और व्रिक्ष ही खंडित कर पाए थे फिर तुम मेरे इस सुक्षम शरीर को खंडित कैसे कर पाओगे तुम्हें वो सामर्थ नहीं है मेगनाद तुछ वानर तुम्हें क्या लगता है कि तुम अपनी इन साधारण शक्तियों से मुझे मात दे पाओगे तुमने मुझ इंद्रजीत की शक्तियों को चुनोती देने का दुस्सा हस किया है इसका उच्चे धंड मिलेगा तुझे परिणाम भुगतने के लिए तैयार हो जावानर धो इंद्रजीत योधा बलवाना सामने बजरंगी हनुमाना कर रहे तो परस परवारा हनुमत योगती एक विचारा राम सिया राम सिया राम जै हनुमान ये वानर पुना बच गया तुम फिर विफल हो गए मेगनाद फुम इुम खकाफ। सुटतन पर्ञशा Bennett कर दो बचा प्त dei विफल कर दो जोप्षा कै लिफल खन्म लिफ schonisान मेगनाद, तुम एक श्ट्रेस्ट योधा अवश्य हो तुम्हारी मायावी शक्ति और युध्ध कौशल अद्वित्य है, परंतु अहनकार से ग्रसित होकर इतनी सरलता से तुम अपने खडग गवा बैठे, तुम्हारा यही राक्षसी दंब तुम्हारे विनाश का कारण बनेगा, अपने बल और बुद्धी से मुझे छका कर यह तो पुन्हा अद्रिश्य हो गया तुम्हारे लिए तो मेरे हाथ ही परयाप्त है, वानर दुष्ट वानर, लंका की तीन बहु मुल्नि निदियों को खंडित करने का अपराद किया है तुम्हें? पहले मेरे पिताश्री की अशोक वाटिका को जिन्न विन्न करके रख दिया, मेरी माता के दुलारे पुत्र, अक्ष कुमार का निर्मवद कर, मेरी माता की कोक को उजार दिया, और अब मेरे सरबादिक प्रिये खरगों, उनको नश्ट करने का अपराद किया है तुम्हें, भायानक दंड, ग्रोध वश इसने मेरे समक्ष, अपना मुख प्रकट कर दिया है, परंतु इसके पूर्फ की ये पुनहा अद्रिश हो जाए, मुझे इसे प्रकट रखने का उपाय सोचना होगा, सूज गई युक्ती, अब इसे अद्रिश होकर मुझे पर हावी होने का अफसर नहीं दूँगा मैं, हनुमान ने इस दुष्ट राक्षर्ष को प्रकट करने का उपाय धूण लिया है, अब मेगनाथ संकट में आ गया है, अनेक दिव्यो शक्तियां जिसमें संचित हो, उस माया भी और भैंकर मेगनाथ को अभी भी कम नहीं आका जा सकता पबंदे, तुष्ट मेगनाथ, अब तुम्हारे प्रतेक वार का उचित उत्तर देगा ये राम दूद हनुमान, जाए श्री राम! पहले तुम्हें मुझे देखने की शमता होनी चाहिए वानार, मुझे निम्हें देखने की अवे ली चाहिए शेखनाओ VO जदूँम्हें की झुम्हें उप्योर यह तो मुझे देख सकता है पुन्हा अद्रिश्य हो गया? पहले तो तुम अद्रिश्य थे मेगनाद परंदो अब कीचर लगने के बाद देखता हूँ किधर से आते हो प्याद याद प्याたई रुम व्या प्या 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 री कर दूँ कर दो मिंगा! कर दूआ हुआ खर कर दो जढ़ thế कर दो कर दो जकार जड़ कर दो कर दो कर दोपनी करिक गर भाफ में खेखाई कर दूदान है अब कहां बच के भागोगे तुम दिखाओ मुझे अपनी गती दिखाओ अब कर दोँदेशना दोटार्व कर दोटार्व कर दोटार्व के अपनी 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 निवाद दोटार्व के तुम अज हनुमान द्वारा इस दुष्ट मेगनाद को हम देवताओं पर किये अत्याचारों का भी धंड प्राप्त होगा मेरी प्रबल इच्छा हो रही है कि मैं भी इस यूद में सम्मिलित होकर मेगनाद से अपनी पराजाए का प्रतिशोद लूँ आप चिंता ना करें देवरा हनुमान एका की ही इस दुष्ट के लिए प्रयाप्त है कहां गया ये तीनों लोकों में ऐसा कोई नहीं जो मेगनाद को पराजित कर सके परन्तु ये वानर कौन है ये वानर बिना अद्रेश्य हुए मैं इसे पराजित नहीं कर पाऊंगा हे मातानि कुम्बला देवी मेरी सहायता कीजिए यदि इस वानर ने मुझे धर लिया तो संभभे किये मेरा अंथी कर दे इससे अपने उपर वार करने का कोई अफसर नहीं देना चाहिए मुझे वानर आओ मेगनाध कहां छुप गये थे मुझे राम भक्त से आतंकित हो गये थे क्या आओ मेगनाध कहां छुप गये थे स्वैम को तो बहुत महान युद्धा बताते हो वानर अब तुम्हारी मृत्यू मेरे हाथ होगी आओ अभी ये राम भक्त तुम्हारा भ्रम भी दूर कर देगा झुम्हारा अँ झाल हखख? प्रुवाँ फिर्ट विष्टी माता देवी निकुमला ने मेरी सहायथा की मेरे और इस वानर के शरीर की गीचड धुल गई अब मैं पना अद्रश्य हो सकता हूँ अब मुझे अविलंब इस दुष्ट को अंत्रिक्ष में ले जाकर अपने माया भी तिरलोक में बंदी बना लेना चाहिए अपने रध के साथ क्या करना चाहता है ये माया विराक्षस वानर तुम्हें अपनी तीवर्गती और शक्ती पर बहुत विश्वास है ना तो आओ मुझे पकड़ कर दिखाओ अंत्रिक्ष में युद लड़कर पचार दो मुझे हनुमान को इस दुष्ट राक्षस की ये चुनोती प्रिकार नहीं करनी चाहिए वो हनुमान को अपने मायावी तिर्लो की और ले जाने का प्रियास कर रहा है जिसमें जो एक बार पता वो कभी जीवित बाहर नहीं आया कहीं ये इस दुष्ट का कोई नया चल तो नहीं क्या हुआ वानर रुक क्यों गए आओ करो मेरा सामना और अंत कर दो इस युद्ध का राम दूथ हो न तुम राम की शक्ती से सब कुछ संबाब बना सकते हो प्रतीत होता है कि मेगनात के भैसे जड़ हो गए तो जाओ भाग जाओ युद्ध छोड़कर तो कर दो प्रमानित तुमारे समान तुमारे स्वामी प्रभू श्री राम लंका में प्रवेश कर राक्षसों से लड़ने का सहासी नहीं जुटा सके जैसे भीरू राम दूथ वैसे ही उनके भीरू श्री राम प्रभू श्री राम का निरादर कदापी नहीं सहेगा हनुमान इस दुष्ट राक्षस का अंतकर ऐसा उदाहरन स्थापित करूँगा कि प्रभू श्री राम के यहां आने का समवाद सुनकर ये राक्षस आतंकित होकर थर्रा उठे इस युद्ध को पूर्ण किये बिना नहीं लोटूंगा मैं जाए श्री राम मेरा छलाबा सफल हुआ अब इस वानर का अंत शीगरी होगा तुम्हारी त्वरित गती भी तुम्हें हनुमान से नहीं बचा सकती मेगनाद तुम मुझे तक पहुँचकर भी मुझे नहीं पकरपाऊगे वानर मैं शीगरी ही तुम तक पहुँच जाऊंगा कहिए मेगनाद अनुमान को छल से अपने मायावी त्रिलोग के और तो नहीं लेकर जा रहा है ओ, ये रक्तवर्णी लगू ग्रहों का जुंड कहां से अकस्मात आ गया हमारे मध्य मेगनाद कहीं मेरी दृष्टी से ओजलना हो जाए किन्तु ये रक्तवर्णी लगू ग्रह यहां कैसे आ गए ये तो बिहस्पति ग्रह के निकट पाए जाते हैं कहीं ये मायावी मेगनाद की रचाई हुई कोई माया तो नहीं अवश्य ही मेगनाद मुझसे कोई चल कर रहा है मुझे शीग रही इन खुद्र ग्रहों का ध्वंस करते हुए उस तक पहुँशना होगा जै श्री राम इन उलका पिंडों के मध्य से निकलना संभव नहीं है मुझे इन्हें तोरते हुए आगे जाना होगा कर दो आगे देश्मर के अवश्य हुद्र आगे जार प्रह भाजे इन्हें आगे जा उवश्य हाँ तो ये मेगनाद के ही कोई माया विक्रिडा थी जो वो मेरे साथ कर रहा था आओ मुर्क वानर आओ अब तुम सीधे मेरे माया विक्रिलो के माया जाल में ही फसोगे ए मायावी कपाल जैसे ही वो वानर मेरे मायावी ग्रहों को पार करे उसे मेरे मायावी धुम्र के घेरे में फसा कर प्रामेट कर दो झाल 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 झाल